हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Maths और Reasoning के डे 45। I hope कि फ्रेंड्स इससे पहले आपने सारे पार्ट्स को जरूर देखा होगा, नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या फिर आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर के वहां से भी सारे पार्ट्स को देख सकते हैं। इस वीडियो में जो भी मैं क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगा वो काफ़ी चुनिंदा प्रश्न है, आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को कंप्लीटली लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पे क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन ये कह रहा है फ्रेंड्स कि 100 मीटर लंबी एक दीवार 7 पुरुष या 10 महिलाएं 10 दिन में बना सकती हैं। 600 मीटर लंबी दीवार बनाने के लिए 14 पुरुष और 20 महिलाएं कितने दिन लेंगे? काफ़ी अच्छा प्रश्न है, इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसको हम लोग किस तरह से काफ़ी ईजिली सॉल्व करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा है और इसमें यह कह रहा है कि 7 पुरुष यानी कि 7 मैन को क्या का, काम को कराया जाए या फिर यानी कि यहाँ पे या लिखा गया या उसको 10 व्यक्ति के द्वारा कराया जाए, सॉरी 7 पुरुष या फिर 10 वोमेन के द्वारा ये काम कराया जाए तो इस काम को खत्म करने में 10 दिन लिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, 10 दिन में खत्म होगा। काम क्या करना है तो 100 मीटर लंबी दीवार को बनाना है। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है, 100 मीटर लंबी दीवार बनाना है। आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे कि एक मैन निकाल लेते हैं कि कितने ये ओमेन के बराबर होता है। तो आप इस तरह से कर सकते हैं, एक मैन बराबर 10/7। क्लियर, ये आपका ओमेन हो गया। अब हम क्वेश्चंस पे चलते हैं जो हमसे क्वेश्चंस पूछा गया। हमें काम कराना कितने, 14 मैन और साथ में 20 ओमेन को एक साथ काम कराना है। तो पूछा रहा है कितना करेंगे, तो हम यहाँ पे जो 1 मैन निकाले इसको ओमेन के बराबर कर लेते हैं। तो देखिए 14 और मैन की जगह पे मैं क्या रखता हूँ, ओमेन रख देता हूँ 10 और नीचे आपका 7, यहाँ पे आपका क्या होगा 20 ओमेन, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको कटा लेते हैं ईजिली, दो बार में कटेगा, 10 दूना 20 और 20 40 ओमेन। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपके ध्यान में रखिएगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको मैंने एक फार्मूला बताता हूँ, उसी फार्मूले पे हम लोग तोड़ते हैं। क्या मैंने बताया था, एम वन डी वन और आपका एच वन होता है और नीचे आपका वर्क वन होता है। क्लियर, उसी तरह से लिखते हैं एम टू डी टू और आपका एच टू और नीचे में आपका वर्क टू। तो जो भी यहाँ पे चीज़ें दी रही थी उनको हम रखते हैं और उसके बाद बाकी को छोड़ देते हैं। क्लियर, तो देखिए मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करके बताता हूँ कि कैसे इसको सॉल्व करना है। आपके पास तो मैन दी गई थी, लेकिन अब हमारे पास क्या है, ओमेन है, मैन को तो हम लोगों ने हटा दिया। तो बस इसी फॉर्मूले के थ्रू हम बैठाएंगे। कहने का मतलब ये हुआ कि 10 ओमेन किसी कार्य को 10 दिन में करती थी। तो देखिए डे, और ये मान लीजिए कि मैन की जगह पे ओमेन मानते हैं कि 10 औरत उस कार्य को 10 दिन में करती थी और वो कार्य क्या था, तो 100 मीटर लंबी दीवार को बनाना था। क्लियर, उसी तरह से क्या कह रहा है कि अब 40 जो औरत होंगी वो उस कार्य को एक्स दिन में करेंगी, डी टू पूछा जा रहा है कितने दिन में करेंगी, और अब बनाना क्या है तो 600 मीटर लंबी दीवार को बनाना है। यही तो बात करना है हमें, बस हम इसको सॉल्व कर लेंगे, राइट आंसर हमारा आ जाएगा। तो देखिए डबल जीरो से डबल जीरो हम यहाँ से भी कटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ से एक जीरो से एक जीरो ये आपका खत्म हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसके आगे हम देखिए क्या कर सकते हैं और यहाँ हमारे पास क्या बचा है, नीचे आपका छः बचा यानी कि यहाँ पे छः है और इसको हम यहाँ पे गुना करेंगे तो कितना होगा साठ और आपका यहाँ पे चार। तो कह सकते हैं कि राइट साइड में मैं लिख सकता हूँ कि दस सके साठ हो गया और राइट साइड में आपका फोर एक्स था तो यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालोगे तो पंद्रह चौका साठ। तो एक्स का मतलब क्या निकला कि जो औरत थी वो चालीस औरत उस काम को पंद्रह दिन में कर सकती थी, यानी कि छः सौ मीटर लंबी दीवार को पंद्रह दिन में वो बना सकती थी। इस टाइप के क्वेश्चंस को इसी तरह से सॉल्व किया था। सबसे पहले आप इनको अलग कर लेंगे, दोनों का एक, एक दूसरे से तुलना कर लेंगे और उसके बाद दोनों को वैल्यू को पुट करके लास्ट में जो पूछा जाता है उसको आप सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक तुरंत कर दीजिए। आगे और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिए क्या कह रहा है, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। करनी में आपके पास दिया गया करनी तीन और आपके पास यहाँ पे दिया गया p into p square plus three p plus three into में प्लस वन। कैसे करेंगे तो सबसे पहले आप करनी के अंदर को आप सॉल्व कर लो, ठीक है, गुना कर लेते हैं। तो हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, ये करनी में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो इसको गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा पी क्यू और थ्री पी स्क्वायर प्लस में थ्री पी और प्लस में आपका वन का वन ज्यों का त्यों, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि आपको ये चीज़ पता होगा, मैंने ऑलरेडी आपको बताया भी है, ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है। ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, a cube plus b cube plus में थ्री ए स्क्वायर बी और प्लस में थ्री ए बी स्क्वायर। ये फॉर्मूला मैंने आपको एक बार बताया भी था, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला था। और हम इस क्वेश्चन को यहाँ पर इसके बाद हम इसी फॉर्म में बैठाएंगे। देखिए ए क्यूब प्लस में b cube plus three a square b और plus three a b square, इस फॉर्म में कुछ इस तरह से हो गया। तो इसका मतलब हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। कहने का मतलब आप ध्यान से समझिएगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। इसको हम क्या कर सकते हैं, p plus one का होल क्यूब लिख सकते हैं। अब इसको आप तोड़ोगे तो ये इसी फॉर्म में जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आप इसके बाद क्या कर सकते हैं, देखिए p plus one by three है पावर में। अब करनी का मतलब क्या होता है, वन अपॉन में थ्री पावर में जाता है, तीन से तीन खत्म हुआ तो क्या बचा p plus one, और p का मतलब कितना दिया गया था, p की वैल्यू आपके पास नौ सौ निन्यानवे दी गई है, तो नौ सौ निन्यानवे यहाँ पे रखते हैं और प्लस में वन जोड़ते हैं तो क्या आएगा एक हज़ार, बिल्कुल करेक्ट आता है कि नहीं आता है। तो देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जब भी आपके पास इस तरह के क्वेश्चन थे, एक बार मैंने आपको क्वेश्चन कराया था p equal to एक सौ चौबीस दिया गया था और हम लोगों ने इसको सॉल्व किया था तो एक सौ पच्चीस आया हुआ था, ठीक है। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस टाइप का जब भी क्वेश्चन हो आपको लगे कि ये अंदर में जो आपका a plus B के होल क्यूब के फॉर्म में लिखा गया और p की जो वैल्यू दी गई हो, आप उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ऐड करके राइट आंसर को टिक कर सकते हो, ठीक है। तो जैसा कि आपने देखा कि नौ सौ निन्यानवे था, तो डेफिनेटली फ्रेंड्स जो आप इसको सॉल्व करोगे तो वो ला, लास्ट में क्या होगा, p plus one ही आएगा। तो आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हो, वन जोड़ करके राइट आंसर टिक करके आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा a plus B के होल क्यूब के अंदर होना चाहिए। क्लियर, आगे बढ़ते हैं।
देखिए फ्रेंड थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है कि a cube sorry one cube plus दो के पावर क्यू है प्लस आपका डॉट डॉट करके नौ के क्यू इक्वल टू में लिखा गया बीस पच्चीस, यानी कि इतनी सबकी वैल्यू बीस पच्चीस के बराबर लिखी गई है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि zero point one one cube plus zero point two two cube plus इसको हम ऐड करेंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या होगा, कैसे करेंगे। तो देखिए जो भी आपके पास दिया गया था, आप जो हमसे पूछा रहा उसको तोड़ करके उस फॉर्म में लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब मैं आपको ये बोलूँ कि आप इन सभी में से zero point one one cube common ले लीजिए। कॉमन लीजिएगा तो क्या होगा, यहाँ पे आपका वन क्यू बचेगा, नीचे आपका फिर दो क्यू बचेगा और डॉट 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 उसी तरह से नाइन क्यू बचेगा। क्लियर। आप सभी को पता है फ्रेंड्स इस तरह से कॉमन किस तरह से क्या आता है, क्योंकि दोनों को अगर आप गुना करोगे तो पावर आपका देखिए सेम हो जाएगा, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे गुना में से कॉमन लिया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि चीज़ आपको समझ में आ रहा है। इसमें आप गुना करोगे तो क्या होगा, ये ऑब्वियसली है कि इतना ही होगा, कोई दिक्कत नहीं। इसमें आप गुना करोगे तो ग्यारह, ये क्या होगा, देखिए मतलब आपका ये होता है, एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, ए के पावर एम और फ्रेंड्स आपका बी के पावर एम, ये गुना आप करोगे तो क्या होगा, ये गुना करोगे तो ए बी के पावर एम हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब दोनों का बेस अलग होता है गुना करने के बाद ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए करने का मतलब जीरो पॉइंट इलेवन है, उसके पावर थ्री है और हम वन से गुना कर रहे हैं इसके पावर थ्री, तो क्या होगा ये जीरो पॉइंट वन वन और आपके पावर में थ्री हो जाएगा, ठीक है। सेम टू सेम यहाँ पर भी उसी तरह से हम करके बताता हूँ आपको। मान लीजिए कि मैंने ये कॉमन लिया था और इसमें हम इस तरह से गुना करेंगे तो ये हमारा आना चाहिए, तो ऑब्वियसली ये आएगा ही आएगा, क्योंकि आपका जो मैंने आपको बताया कि ए के पावर एम और बी के पावर एम, ए बी के पावर एम हो जाता है, तो उसी तरह से ये गुना हो जाएगा जीरो पॉइंट इलेवन और गुना में टू, तो जीरो पॉइंट टू टू के पावर में आपका थ्री हो जाएगा, ठीक है। लेकिन एक चीज़ आप ध्यान रखेंगे, अगर ए के पावर एम है और फ्रेंड्स ए के पावर एन है, उस कंडीशन में अगर दोनों का बेस सेम हो तो वहाँ पे पावर आपका ऐड होगा, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ही चीज़ है, आप इस चीज़ को याद रखेंगे, क्लियर। तो फिलहाल हम ये कह सकते हैं कि हम यहाँ पे ये कॉमन ले सकते हैं। अब बात करते हैं हम डायरेक्ट उस पॉइंट पे जहाँ पर हम लोगों ने कैलकुलेशन करना शुरू किया था। तो यहाँ पे देखिए 0.11 क्यूब मैंने निकाला था कॉमन और ऊपर में आप लोग इतना है, तो इतना का वैल्यू ऑलरेडी आपके पास दिया गया था क्वेश्चंस में, 20 25 हम रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको पता है फ्रेंड्स 11 का क्यूब करते हैं तो कितना होगा, 11 का क्यूब करते हैं तो 13 31 होता है, लेकिन आपके पास पॉइंट में तो है, पॉइंट के बाद दो जीरो, सॉरी पॉइंट के बाद दो डिजिट है, तो दो डिजिट के पावर हम क्यूब करते हैं तो आपके पास कितना हो जाएगा, दो और दो चार दो छः आ जाएगा, एक दो तीन चार पाँच और छः, यानी कुछ इस तरह से हो जाता है इस सब का वैल्यू, क्लियर। इतना करने के बाद आप 20 25 में गुना करेंगे, तो इन सभी को गुना करने के बाद जो हमारा आएगा वही राइट आंसर हो जाएगा। तो इन सभी को आप अच्छे से गुना कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं इस सभी का राइट आंसर आपके आएगा ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जी टू पॉइंट नाइन फाइव करके आएगा, ठीक है। तो राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि चीज़ आपको समझ में आ गई होगी इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है कि सात सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल वाली एक वर्गाकार कागज की सीट में से बराबर माप वाली चार बड़ी से बड़ी वृत्ताकार प्लेट काट ली जाती है, तो प्रत्येक प्लेट की परिधि क्या होगी। क्वेश्चंस को ध्यान से समझिएगा। सात सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर का क्षेत्रफल वाला एक वर्गाकार कागज का सीट है, तो हम कह सकते हैं कि कुछ इस तरह से हम मान लेते हैं कि हमारे पास जो सीट है वर्गाकार कुछ इस तरह सा जो कि ये स्क्वायर बनाया गया और इसकी जो ये कितनी है, इसका क्षेत्रफल यानी कि ए बराबर जो सात सौ चौरासी है। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसकी भुजा निकाल लेते हैं कि ये जो सीट है इसकी चारों भुजा कितनी है। तो एक भुजा अगर निकालेंगे तो बराबर हो, क्योंकि चारों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। तो आपको पता है फ्रेंड्स कि एरिया इक्वल टू क्या होता है, जो होता है भुजा का स्क्वायर यानी कि साइड का स्क्वायर कर सकते हैं। तो क्षेत्रफल आपका सात सौ चौरासी दिया गया, तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो साइड होगा वो कितना, सात सौ चौरासी किसका होता है, तो अट्ठाईस का स्क्वायर होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो साइड है इसका कितना है, इसका साइड जो कि अट्ठाईस के बराबर है, यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल अट्ठाईस है। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ उस चीज़ को ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन में आपसे ये बोला जा रहा है कि इस वर्गाकार सीट में से चार, जो कि वर्गाकार सीट में से बराबर माप वाली चार बड़ी से बड़ी सीट काटी जा रही है। तो बड़ी से बड़ी सीट काटने का मतलब चार सीट काटा जा रहा है तो कुछ इस तरह से काटा जा रहा होगा। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, कुछ इस तरह से बड़ा से बड़ा सीट काटा जा सकता है। ठीक है, इस तरह से काटा जाएगा। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ा जो वृत्त का काटा जाएगा चार, इसमें ये चारों बराबर होंगे, यानी कि ये जितना होगा इतना ये सभी एक दूसरे से बराबर होंगे। तो एक की परिधि क्या होगी, यानी कि प्रत्येक की परिधि पूछा जा रहा है, तो किसी भी एक का परिधि निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ध्यान से समझिएगा कैसे निकालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, परिधि निकालने के लिए आपके पास त्रिज्या होनी चाहिए। त्रिज्या कैसे निकालेंगे, सबसे बात यहाँ पे ये होता है। तो ये मैं कह सकता हूँ कि अगर आपके पास ये टोटल आपका जो कि अट्ठाईस है, तो ये देखिए, यानी कि कहने का मतलब ये अगर इस तरह से हम खींचे तो ये अट्ठाईस होता है। अगर दो वृत्त यहाँ पे बन रहे हैं, एक वृत्त आपका ये बन जाता है और एक वृत्त ये बन जाता है, और ये दोनों एक दूसरे से बराबर, क्योंकि चारों हम लोग बराबर भुजा में काट रहे हैं। ठीक है, तो देखिए ये तो आपका टोटल जो कि जो यहाँ से लेकर अट्ठाईस था, तो ये कह सकते हैं कि अगर यहाँ पे देखें तो एक वृत्त की जो परि सॉरी व्यास होगा वो कितना होगा, चौदह होगा। ये चौदह और ये चौदह, तो ये चौदह जब हुआ तो हम यहाँ पे अगर दोनों को आधा आधा करें तो इसका ये सात, इसका ये सात, त्रिज्या सात सात हो गया, ये सात ये सात, आप करके देखो सात चौका अट्ठाईस आता है कि नहीं, टोटल अट्ठाईस हो गया ना। बस अब आपके पास आर तो निकल ही गया, कोई दिक्कत नहीं। आर आपके पास सात सेंटीमीटर आ गया, तो सात सेंटीमीटर आ गया, तो अब क्या ढूंढ रहे हो, अब कुछ तो कम ढूंढना ही नहीं है, क्योंकि टू पाई आर से हम निकाल सकते हैं ईजिली। वृत्त की परिधि टू पाई आर होता है, तो टू गुने बाईस बट्टे सात और आर हमारे साथ निकल गया, सात से सात खत्म, बाईस दूने चौवालीस, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कह सकते हैं कि इस वृत्त की परिधि जो होगी वो चौवालीस सेंटीमीटर राइट आंसर हो जाता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कह रहा है कि दो पाइप ए और बी अलग अलग क्रमशः किसी टंकी का क्रमशः 60 मिनट और 75 मिनट में भर सकते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब ये हुआ कि एक जो टंकी है वो 60 मिनट में भर सकता है और दूसरी जो टंकी है वो 75 मिनट में भर सकता है। क्लियर। उसके बाद ये कह रहा है कि टंकी के तली में उसके खाली करने के लिए एक तीसरा पाइप लगा हुआ है, यदि दो तीनों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 50 मिनट में भर जाता। तो ध्यान से समझिएगा, तीनों को अगर एक साथ खोला जाता है, ये कह सकते हैं कि तीनों को अगर हम एक साथ खोले तो वो 50 मिनट में भर देता है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि तीनों का एलसीएम लेते हैं, तो 60 और 75 और 50 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 300, कोई दिक्कत नहीं। तो अगर इन सबका एचसीएफ सॉरी इन सभी का इफिशियंसी निकाले तो कैसे निकालेंगे, 60 से डिवाइड करेंगे तो ये आपका 5 बार में इसकी इफिशियंसी 5 और इसको करेंगे तो 75 चौका 300 होता है, इसकी इफिशियंसी 4 हो जाएगी। और इन तीनों की इफिशियंसी निकालेंगे तो कितना होगा, तीनों की इफिशियंसी यानी कि इसको डिवाइड करेंगे तो ये आपका 6 बार में हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं। अब आपसे पूछा ये जा रहा है कि तीसरा पाइप कितने समय में अकेले भरेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो तीसरे पाइप को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तीनों की इफिशियंसी में से अगर इन दोनों को घटा दें तो ऑब्वियसली हम निकाल सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर इन दोनों की इफिशियंसी देखिए कितना ज़्यादा है, 5 4 9 इसकी ज़्यादा, यानी कि इस इन दोनों में से आपको घटाना पड़ेगा। आप मत सोचना कि इन तीनों के जोड़ेंगे तो छः आ रहा है, तो ऐसे नहीं होता है, जिसकी इफिशियंसी ज़्यादा इन दोनों की इफिशियंसी में से इसको घटाकर आपको माइनस करना होगा। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि जो सी अकेले उस कार्य को करेगा, यानी कि सी अकेले भरेगा कितना में, तो देखिए 300 टोटल वर्क और इफिशियंसी से आपको डिवाइड करना होता है, तो 5 4 9 और 9 में से आपको 6 घटा देना, यानी कि 3। ऑब्वियसली आपका 3 से भाग होगा क्योंकि दोनों की इफिशियंसी इसकी ज़्यादा है, तो इन दोनों की इफिशियंसी को जोड़कर हम इसको घटा देंगे तो हम 3 से डिवाइड कर देंगे तो राइट आंसर आ जाता है। यानी कह सकते हैं कि जो सी होगा वो अकेले 100 मिनट में भर सकता है। क्लियर। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब ये मत करने लगना कि तीनों की एफिशिएंसी 6 है तो 6 में से हम घटाएंगे तो ये माइनस में जाएगा, ऐसा नहीं होता है। आपको इफिशियंसी देखना होता है कि दोनों इफिशियंसी यहाँ पे 5 और 4 9 ज़्यादा हो रहा है तो ज़्यादा में से आपको 6 कम कर देना। क्लियर। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि कौन सी धनराशि साधारण ब्याज पर साधारण ब्याज से 5 वर्षों में 520 रुपया तथा 7 वर्षों में जो कि 568 रुपया हो जाएगी। क्लियर। देखिए काफ़ी अच्छा प्रश्न है। इस टाइप के क्वेश्चन भी हम लोगों ने कल की वीडियो में, यानी कि मैंने आपको संडे के दिन कल की वीडियो में एक जो कि वीडियो बनाया था जो कि एसआई और सीआई से। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो ज़रूर देख लीजिएगा, काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस किया था और उसका सेकंड पार्ट भी मैं बहुत जल्द लाने वाला हूँ। तो फिलहाल बात करते हैं कि इस क्वेश्चन को किया कैसे जाता है। देखिए कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे जो ब्याज से 5 वर्ष में इतना हो जाता, यानी कि जो होता ये क्या है, मिसर्धन हो रहा है। तो 5 वर्ष में, ठीक है फ्रेंड्स, 5 ईयर्स में ये कितना हो जा रहा है, तो 520।
तो अगला क्या बोल रहा है कि सात ईयर्स में ये कितना हो जा रहा है, पाँच सौ अड़सठ। देखिए ये मिश्रधन होता है, लेकिन जैसे ही आप इसको घटाओगे तो इन दोनों का डिफरेंसेस करते हैं तो दो ईयर्स यानी कि दो ईयर्स जो निकलता है वो क्या हुआ, दो ईयर्स इनका जो कि ये ब्याज निकलता है। क्लियर फ्रेंड्स, वो आपका साधारण ब्याज निकल जाएगा। तो इसको घटाओगे तो पाँच सौ अड़सठ में से पाँच सौ बीस घटेंगे तो कितना हो जाएगा, ये आपका फोर्टी एट आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं। यानी अगर हम यहाँ से वन ईयर्स का निकालें, वन ईयर्स का ब्याज हमारा कितना हो जाएगा, जो कि चौबीस रुपया वन ईयर्स का ब्याज हो गया। क्लियर। लेकिन हमें पाँच वर्ष पे कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि तभी हम ब्याज सॉरी हमें यहाँ पे धन निकालना यानी कि मूलधन निकाल सकते हैं। तो एक वर्ष का ब्याज चौबीस रुपया हो रहा है, तो ये कह सकते हैं कि पाँच ईयर्स का जो ब्याज होगा वो कितना होगा। ध्यान दीजिएगा ये आपका मिश्रधन था। क्लियर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा कंफ्यूज नहीं करना। ये मिश्रधन था लेकिन जब आप अंतर कर लेते हो तो ये आपका ब्याज आ जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, अब ये भी आपका ब्याज है यानी कि ये आपका दो एक वर्ष का ब्याज हो गया। अब एक वर्ष का ब्याज चौबीस रुपये तो पाँच वर्ष का ब्याज कितना होगा, चौबीस पच्चीस एक सौ बीस, एक सौ बीस रुपया ब्याज हो जाता है। अब आपको ये चीज़ तो पता होगा कि मूलधन हम कैसे निकालते हैं। तो मूलधन हम निकालने के लिए क्या करेंगे कि अगर आप मिश्रधन में से ब्याज को घटा लेते हो यानी कि ए माइनस अगर एस आई कर लेते हैं तो आपका ऑब्वियसली है कि आपका मूलधन निकल जाएगा। यानी कि 520 में से अब 120 को घटा लो तो कहने का मतलब 400, तो 400 आपका क्या हुआ, ये 400 जो निकला वो मूलधन हुआ यानी कि आपका प्रिंसिपल हो गया। और वही आपसे पूछ रहा था कि कौन सी धनराशि जो होगी वो साधारण ब्याज पर पाँच वर्षों में पाँच सौ बीस रुपये हो जाएगी और सात वर्षों में पाँच सौ अड़सठ रुपये हो जाएगी। तो वो धनराशि क्या है, चार सौ रुपया। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही अच्छा प्रश्न है, तो इस चीज़ को अच्छे से समझ लीजिएगा। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए क्या कह रहा है कि जो कि प्रायिकता से मैंने क्वेश्चन लिया है कि दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं। क्लियर फ्रेंड्स, दो पासे एक साथ फेंके जाते हैं और आपको ये बोल रहा है कि दो संख्या क्रमशः ए और बी आती हैं। कोई मान लीजिए कि पासे पे कोई दो संख्या आती हैं, आगे ये बोला कि तो इसकी क्या प्रायिकता होगी कि ए और बी का योग जो होगा वो आठ होगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि हम दो पासे जो फेंक रहे हैं, मान लीजिए कि वो ए और बी आ रहा है। क्लियर, ए और बी आ रहा है तो आगे आपसे ये बोला कि इसकी क्या प्रायिकता होगी कि दोनों जो पासे होंगे उन पे जो उनका योग आएगा वो आठ आएगा। तो हम मान सकते हैं फ्रेंड्स अगर पासे पे एक, अगर एक पासे पे दो आता है तो ये डेफिनेटली होगा कि दूसरे पासे पे छः आना होगा तभी आठ होगा, क्योंकि हमें आठ लाना है, इन दोनों के सम को आठ लाना है। क्लियर, आगे देखिए क्या क्या कर सकते हैं, अगर एक पासे पे तीन आएगा तो दूसरे पासे पासे पे पाँच आना चाहिए। उसी तरह से अगर एक पासे पे चार आएगा तो दूसरे पासे पे भी चार आना चाहिए, तो ही हम आठ कर सकते हैं। सेम टू सेम अगर दूसरे एक पहले पासे पे पाँच आएगा तो दूसरे पासे पे तीन आना चाहिए। उसी तरह से दूसरे पा, पहले पासे पे छः तो दूसरे पे छः आना चाहिए। क्लियर, इससे ज़्यादा तो कोई पॉसिबल हो ही नहीं सकता क्योंकि पासे में आपका छः ही संख्या होता है। अब इससे ज़्यादा कोई भी दो संख्या को जोड़ करके आप नहीं ला सकते हो आठ। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम ये कह सकते हैं कि एक दो तीन चार पाँच, पाँच ही संभावनाएं हैं जो कि वो आ सकता है, आठ आ सकता है। तो टोटल कितना होता है, अगर हम एक पासे को फेंके तो उसमें छः आने की संभावना होती है, लेकिन दो पासे फेंक रहे हैं तो आपका दोनों ऐड होके छत्तीस संभावनाएं टोटल बनती हैं। ठीक है, तो यहाँ से हम प्रायिकता निकालना है, तो प्रायिकता किसकी निकालनी थी, ए और प्लस बी के सम आठ आने की प्रायिकता कितनी थी, पाँच थी। क्लियर, तो मैंने पाँच ऊपर में लिखा, टोटल कितने में से छत्तीस में, तो, तो कह सकते हैं कि ये तो कटेगा नहीं, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा पाँच बटे छत्तीस, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। तो इस क्वेश्चंस को इसी तरह से करेंगे, पासे वाले क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे प्रश्न होते हैं तो आप अच्छे से समझ लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहे हैं कि एक व्यापारी अपने माल का मूल्य क्रय मूल्य से बीस प्रतिशत अधिक मूल्य पर रखता है। ठीक है, देखिए क्वेश्चंस का मतलब समझिए कि मान लीजिए कि कोई व्यापारी जो है वो मान लीजिए कि वो खरीदा था कोई वस्तु को सौ रुपये में, ठीक है, लेकिन जब उसने माल का अंकित मूल्य खुद से मार्केट प्राइस रखा तो वो क्या कर रहा है कि उससे बीस परसेंट बढ़ाकर यानी कि एक सौ बीस रखा, एक सौ बीस रखा होगा। क्लियर, ये तो बात क्लियर हो गई। अब आगे ये बोल रहा है कि 20 प्रतिशत अधिक मूल्य पर अंकित करता है और 5 परसेंट का बटा देता है, यानी कि 5 परसेंट वो बटा किस पे दिया था, मार्केट प्राइस पे तो बटा देगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि मार्केट प्राइस पे 5 परसेंट का डिस्काउंट देता तो कुछ इस तरह से दे रहा होगा। हम यहाँ से कैलकुलेट कर लेते हैं कि वो कितना उस पर बेच रहा होगा। तो यहाँ से देखिए इसको कटाएंगे तो ये कितना होगा, बीस छक्के बीस से और बीस पंचे सौ, उन्नीस पच्चे पंचानवे, कह सकते हैं कि उन्नीस छक्का एक सौ चौदह होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अब आपसे इक्वेशन में क्या पूछा जा रहा है कि वह कितने प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। एक सौ बीस रुपये उसने अंकित किया था और उस पर पाँच परसेंट का डिस्काउंट दिया तो वो उस वस्तु को कितना बेचेगा, एक सौ चौदह रुपये में। अब आप बताइए कि उसने खरीदा था सौ रुपये में, अब वो उसको बेच रहा है एक सौ चौदह रुपये में, कितना रुपये का प्रॉफिट हुआ? आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं कि चौदह परसेंट का प्रॉफिट हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, तो राइट आंसर हमारा क्या हुआ, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कह रहा है कि एसी ऐसे वृत्त की जीवा है जिसका केंद्र ओ है। तो सबसे पहले हम एक वृत्त बनाते हैं, तो ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को, काफी अच्छा प्रश्न है। एक मैंने वृत्त बना लिया, ठीक है फ्रेंड्स, एक वृत्त का केंद्र जो है वो ओ है और इसकी एक जीवा जो दी गई है वो कुछ ए सी दी गई है इस टाइप से, ठीक है, ए और सी इसकी जीवा हो गई। ठीक है, तो ध्यान से समझिएगा इसके बाद क्या कह रहा है कि यदि बी चाप एसी पर, यानी कि चाप आपका एसी कुछ इस तरह से हो गया, ये आपका, इस पर एक बिंदु बी है, यहाँ पे कुछ मैंने बिंदु मान लिया बी है, ठीक है फ्रेंड्स, बी है। उसके बाद क्या कह रहा है कि एसी पर कोई बिंदु है और आपसे ये बोल रहा है कि ओ सी ए बराबर बीस डिग्री दिया गया, ओ सी सॉरी ओ सी ए यानी कि ये आपका बीस डिग्री के बराबर है। क्लियर, तो आपसे ये पूछा रहा है कि ए बी सी का परिमाण क्या होगा, यानी कि ए बी सी यानी कि हमारा जो यहाँ पे कोड बनेगा वो क्या होगा, इसकी वैल्यू क्या होगी। कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, तो ध्यान से समझिएगा।
ये आपका क्या है, त्रिज्या है, ठीक है, ये आपका त्रिज्या, तो ये भी आपका त्रिज्या, यानी कि ये जब दोनों बराबर है तो ये दोनों कोण भी बराबर हो गए, ठीक है, ये दोनों एक सौ बीस, एक बीस बीस हो गया। अब आपको मैं बता दूं कि ये त्रिभुज अगर हम देखें, इस त्रिभुज को ओ ए सी, ये 20 और ये 20 40, और त्रिभुज का तीनों कोणों का योग 180 होता है, तो ये ऑब्वियसली एक 140 डिग्री होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, उस चीज़ को मैंने कई बार आपको बताया भी है, तो ध्यान से समझिएगा। मैंने आपको ये बताया कि अगर केंद्र पे जो कोण बनता है 140 डिग्री, उसके विपरीत अगर हम चाप पे कोण बनाएं कुछ इस तरह से, वो कितना डिग्री का बनेगा, मैं मान लेता हूँ उसको डॉट लाइन से समझा देता हूँ। ये 140 डिग्री मैंने आपको बनाया, बताया कि अगर केंद्र पे 140 डिग्री यानी कि केंद्र पे जो कोण बनता है उसके विपरीत चाप पर जो कोण बनता है उसका जस्ट ये, ये आधा होगा, यानी कि ये दुगना होता है, ये आपका आधा होता है। तो ये 140 है तो ये ऑब्वियसली एक एक ये 70 डिग्री हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब आपको ये चीज़ तो पता होना चाहिए कि चक्रीय चतुर्भुज का जो कोण होता है, आमने सामने की जो कोण होता है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। तो चक्रीय चतुर्भुज का मतलब क्या हुआ, एक वृत्त हुआ, यहाँ पे आप देखिए एक यहाँ से लेकर के यहाँ, मान लीजिए ये पी हो गया, 1 2 3 4, यानी कि हम लोग इस चतुर्भुज को देख सकते हैं। तो चक्रीय चतुर्भुज में जो बना कोण होता है वो आमने सामने की भुजा की जो योग होता है वो 180 डिग्री होता है। तो कह सकते हैं कि पी और ओ का जो कोण होगा वो 180 डिग्री के बराबर होगा। तो ये 70 है तो ये कितना हो गया, आप कोण 170 और आपका 110 होता है ना, 110 आपका 180 के बराबर होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, कोण ए बी और सी, ए बी और सी की जो वैल्यू निकलेगी वो 110 डिग्री के बराबर होगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चंस आपने अच्छे से समझा होगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस थोड़ा सा अच्छा टाइप का था, ठीक है फ्रेंड्स। तो बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कुछ इस टाइप का दिया गया, आपको ये बताना है कि इसका मान जो है वो किसके बराबर होगा। कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, तो देखिए फ्रेंड्स हम इस क्वेश्चन को कुछ इस तरह से कर सकते हैं। मान लीजिए कि इसका एलसीएम ले लेते हैं, इसको हम एक मान लेते हैं और इसका एलसीएम आप लोगे तो क्या होगा, इसका एलसीएम लोगे तो ये नीचे आपका सेक थीटा प्लस में वन हो जाएगा, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं, ऊपर में आपका टेन स्क्वायर थीटा और माइनस में कुछ इस तरह से हो जाएगा, इसको आप गुना कर लेंगे, ठीक है, यानी कि इसका नीचे वन है तो इसको गुना करेंगे तो इतना ही होगा और ऊपर में आप गुना हो जाएगा। तो कह सकते हैं इसको गुना करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा माइनस में होगा और माइनस और प्लस माइनस में होगा, माइनस में वन, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे देखिए जो चीज़ मैं आपको बताता हूँ उस चीज़ को समझ लीजिएगा। आ, क्या कर सकते हैं, हाँ ये तो कह ही सकते हैं, यहाँ से आप माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन लेकर के इसको कुछ इस तरह से लिख लेते हैं, सेक स्क्वायर थीटा माइनस में टेन स्क्वायर थीटा। इसको बनाने का और भी मेथड हो सकते हैं, ये जरूरी नहीं है कि मैं जो तरीका कर रहा हूँ आप भी वही करेंगे। अगर आपको इससे अच्छा कोई मेथड लगता है तो आप वो भी यहाँ पे कर सकते हो। मैंने बस ये किया कि यहाँ पे माइनस कॉमन ले लिया और कुछ इस तरह से सजा दिया, माइनस प्लस माइनस आ जाएगा और माइनस माइनस प्लस में आ जाएगा और माइनस को मैंने राइट साइड में ज्यों का त्यों छोड़ा, ये कुछ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पता है friends sec square theta minus tan square theta की जो वैल्यू होती है वो क्या होता है, वन के बराबर होता है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि माइनस वन और आपका नीचे में आपका इधर में आप माइनस वन, तो कुछ इस तरह से हो जाता है सेक स्क्वायर थीटा और प्लस में वन, क्लियर।
तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हुआ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम जब गुना किए हैं तो सिर्फ एक ही मैंने गुना किया, तो यहाँ पे सेक थीटा एक और सेक थीटा होगा ना, सॉरी सेक थीटा यहाँ पे होगा माइनस में सेक थीटा, क्लियर फ्रेंड्स। तो यहाँ पे एक सेक थीटा रख सकते हैं, वही तो सोचा यहाँ पे गलत कैसे हो जा रहा है। तो देखिए माइनस वन ये हो गया और आपका यहाँ पे माइनस में सेक थीटा एक बचा हुआ। अब ऊपर में देखिए दोनों अलग अलग तरीके से दिख रहा है, लेकिन आप अगर माइनस कॉमन ले लो तो माइनस कॉमन लोगे तो क्या हो जाएगा, कुछ इस तरह से हो जाएगा, सेक थीटा में प्लस में वन हो जाता है, नीचे में आपका सेक थीटा प्लस में वन हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं। अब ऊपर नीचे आप आसानी से इसको कटा सकते हो, तो माइनस वन बिल्कुल राइट आंसर आ जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन आपके एग्जाम से मैं आपको बता दूं कि इस टाइप के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, आपको इतना ज़्यादा ट्रिग्नोमेट्री का लेंदी क्वेश्चंस नहीं पूछा जाएगा। आपसे सिंपल सा क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, मैं आपको बताता हूँ, आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ, आप इस क्वेश्चन को कोशिश कीजिएगा सॉल्व करने के लिए। थीटा इक्वल टू 45 डिग्री दिया गया, ठीक है, और आपसे ये पूछा जाएगा कि सेक थीटा प्लस में कॉसेक थीटा की वैल्यू क्या होगी। आप नीचे मुझे कमेंट करके बताइएगा इसका राइट आंसर क्या आएगा, ठीक है। यानी कि आपके पास थीटा की वैल्यू 45 डिग्री दी गई है और सेक थीटा प्लस में कॉसेक थीटा की वैल्यू क्या होगी, आप नीचे मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। देखिए फ्रेंड्स, अगला प्रश्न आपके पास दिया गया है और आपको यहाँ पे मिसिंग नंबर बताना है कि यहाँ पे मिसिंग नंबर क्या होगा। कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो सबसे पहले आप इसको पैटर्न को समझना पड़ेगा कि ये पैटर्न क्या किया गया, उसके बाद ही हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आपने अगर आपने इस वीडियो को रोक करके देखा होगा किया होगा तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज मैं आपको बताता हूं कि कैसे करना है। इस पैटर्न में आप यहाँ पे देखिए, अगर फर्स्ट वाले जो दिया गया उसको हम थर्ड वाले से भाग करेंगे तो कितना होगा, 25 को 5 से भाग करेंगे तो 5 और उसमें 12 से गुना कर देंगे तो 12 25 60 राइट आंसर आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे उसी तरह से देखेंगे, मैंने आपको यहाँ पे भाग करने के लिए बोला तो यहाँ पे मैं भाग करूँगा तो ये कितना हो जाएगा 9, तो 9 में अब 17 से गुना करेंगे तो 9 17 9 तिरपन, यानी कि 153 बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे हम वही करेंगे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका छियानवे आ रहा है तो 16 में कितना गुना करते हैं, तो आपका 16 में 6 से गुना किया था, क्लियर। तो 16 छः के छियानवे आता है तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पे 6 होगा तभी तो 6 से हम डिवाइड कर रहे होंगे यहाँ पे, तो 16 छः के छियानवे आ जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी यहाँ पे क्या होगा। यहाँ पे क्या होगा, वाट की जगह पे आपका 6 होगा, क्योंकि 6 अगर होगा तो 6 से डिवाइड करेंगे तो 36 आएगा, 6 यानी कि 6 और 16 में 6 से गुना करेंगे तो आपका छियानवे आ जाएगा। तो राइट आंसर हमारा 6 यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि पासे से संबंधित है और ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है, ठीक है फ्रेंड्स। आपसे ये पूछा जा रहा है कि जो यहाँ पे पासे के चार फलक दिखाएंगे और आपसे ये पूछा जा रहा है कि दो के विपरीत क्या होगा, ठीक है, दो के विपरीत आपसे पूछा रहा है कि क्या होगा। कैसे फाइंड आउट करेंगे इस पासे से हम लोग कि दो के विपरीत क्या होगा, तो मैंने आपको ये बताया कि सबसे पहले आप उन दो पासे को पिक करिए जिसमें दो कॉमन मिलते हो, क्लियर। मैं आपको ये बताता हूँ, अगर आप इन दो पासे को ध्यान से देखिए, इसमें दो भी है और ये तीन कॉमन भी हो रहा है। हम इस पासे को करेंगे तो ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप किसी और को उठा लोगे तो नहीं कर सकते हो। मैं आपको सबका आज करके बताऊंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा।
सबसे पहले हम इन दो पासे को पिक करते हैं। तो इन दोनों पासे को पिक करने का मतलब हमारा क्या हुआ, मैंने आपको ये बताया कि जो सबसे कॉमन होता है, यानी कि दोनों में तीन कॉमन लड़ रहा है, तो आप तीन को उठाओ। तीन को उठाने के बाद इनको क्लॉकवाइज यहाँ से घुमाना स्टार्ट करो। क्लॉकवाइज घुमाएंगे कुछ इस तरह से। जब क्लॉकवाइज के बाद दो, तीन के बाद क्या आएगा, दो आएगा, दो के बाद क्या आ रहा है, छः आ रहा है। इसको इस तरह से लिखेंगे। सेम टू सेम इसमें भी यहाँ पे हमने तीन देखा था, यानी कि तीन कॉमन था, तो तीन के सामने तीन लिखिए और उसके बाद यहाँ से क्लॉकवाइज घुमाना शुरू कीजिए। तो क्लॉकवाइज मैंने घुमाया, तीन के बाद क्या आएगा, पाँच में रखता हूँ, और पाँच के बाद क्या आएगा, एक आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप यहाँ पे इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं कि दो के विपरीत क्या होगा। दो के विपरीत आप बताइए कि पाँच हो रहा है कि नहीं। क्लियर। अगर पूछ लेता है छः के विपरीत क्या, एक आ रहा है, और यहाँ पे जो नहीं दिखता है यानी कि तीन के विपरीत ऑब्वियसली चार होगा। क्लियर। तो राइट आंसर हमारा क्या हो गया, दो के विपरीत पाँच, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाता है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपने इन दो पासे को छोड़कर कोई और पासे को पिक किया होता तो कैसे करेंगे। तो मान लेते हैं कि आपने अगर बोला कि इन दो पासे को हम पिक कर लेते हैं, क्योंकि इसमें भी दो दो, इसमें दो कॉमन मिल रहा है, यानी कि चार और पाँच दो दो कॉमन मिल रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए मैं मान लेता हूँ पहले चार को कॉमन करता हूँ, इन दो पासे को हम फाइंड आउट करते हैं। तो मैंने चार उठाया, तो चार के यहाँ पे क्लॉकवाइज घूमना स्टार्ट करेंगे। ध्यान रखिएगा घड़ी की दिशा में आपको घूमना है। तो चार के बाद क्या आएगा, पाँच, और पाँच के बाद छः। ठीक है, चार के बाद पाँच, पाँच के बाद छः। उसके बाद हम इन दोनों पासे को देख रहे थे, तो यहाँ पे देखिए चार में जो लड़ रहा है आप चार को चार के सामने लिखिए, और इसमें जो लड़ रहा है इसमें पाँच के पाँच लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। यानी कि सामने आपको लिखना ही लिखना है। अगर आप दो पासे को उठाते हो और दोनों में दो दो कॉमन हो रहा है तो उन दोनों के सामने दोनों को लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, और जो बचा उसके सामने उसको लिखिए। अब इसके देखिए फ्रेंड्स, जो पासे पहले में आया था यानी कि छः के विपरीत एक आया था, यहाँ पर भी तो वही कंडीशन है। अब आप यहाँ पे सोच रहे हो कि किसमें दो होगा किसमें तीन होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि पासे के दोनों विपरीत फलक का योग होता है जो सात होता है, यानी कि अगर ऊपर एक है तो नीचे छः होगा, ऊपर दो है तो नीचे आपका ऑब्वियसली पाँच होगा, नीचे आपका तीन है तो ऊपर में आपका क्या होगा, चार होगा। इस तरह से होता है पासे का जो योग होना चाहिए वो सात होता ही होता है। आप इसमें भी देख लीजिए, छः और प्लस एक सात हुआ, पाँच दो सात हुआ, यानी कि तीन और एक चार हुआ। तब यहाँ पे कह सकते हैं कि जब आप ये सोच रहे हो कि पाँच और दो किस में होगा, तो देखिए पाँच के नीचे ऑब्वियसली दो होगा, क्योंकि पाँच और दो सात होता है, और यहाँ पे तीन होगा। जिस तरह से पासे वन में आपने देखा था कि दो के विपरीत पाँच आ रहा है, तो कह सकते हैं कि पाँच के विपरीत दो होगा, कोई दिक्कत नहीं। अब चलिए मैं बात करता हूँ कि एक और दूसरा पासा उठा करके आज सारे के सारे डाउट्स आपके क्लियर कर देता हूँ। अब आप ये देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए पाँच और ये इसमें मिलाते हैं, तो ये देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा पेन आपको चेंज करके बताता हूँ। यहाँ पे देखिए इस पासे को उठाइए और इस पासे को उठाइए, इसमें पाँच भी मिल रहा है और एक भी मिल रहा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। पहले पासे के अगर हम पाँच को उठाते हैं तो मान लीजिए मैं पाँच उठाया, पाँच के अगर क्लॉकवाइज घूमेंगे तो क्या आएगा, चार, और उसके बाद एक, और उसके बाद ठीक है, यानी कि पाँच के बाद चार आएगा और चार के बाद एक आएगा, ठीक है। उसके बाद हम इसमें देखते हैं जो हमारा मिलता है, मैंने पाँच उठाया तो पाँच के सामने पाँच रखेंगे और एक के सामने एक रख दो, कोई दिक्कत नहीं। मैंने आपको जस्ट यहाँ पे भी बताया था कि पाँच के सामने पाँच, चार के सामने चार, तो एक के सामने एक और ऑब्वियसली कि जो बचा उसके पास सामने सामने।
तो यहाँ पर भी देखिए वही कंडीशन आ गया, चार के विपरीत आपका तीन आ गया। तो अब आप यहाँ पे कह सकते हैं कि पाँच है तो दो होगा, क्योंकि पाँच और दो सात होता है, और एक है तो ऑब्वियसली यहाँ के छः होगा, क्योंकि छः और एक सात होता है। तो फ्रेंड्स हमने काफ़ी आसानी से किसी भी तरह से पासे में आप जाओगे तो फाइंड आउट कर सकते हो बिना किसी दिक्कत के। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज तो ये सारा डाउट्स क्लियर हो ही गया होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या कह रहा है, कुछ पहाड़ियाँ नदियाँ हैं। तो चलिए मान लेते हैं कि कुछ पहाड़ी जो है पीछे इसको डोनेट करते हैं, कुछ पहाड़ियाँ नदियाँ हैं। तो इस कुछ पहाड़ी का कुछ भाग जो है वो नदी है। ठीक है, नदियाँ मान लेते हैं एन से। कुछ नदियाँ रेगिस्तान है, यानी कि नदियों का कुछ जो भाग है वो रेगिस्तान है, इसको आर से मान लेते हैं कि रेगिस्तान है। नदी ये हो गया, नदी का कुछ भाग, पहाड़ का ये कुछ भाग जो कि नदी था। आगे बोल रहा है कि सभी रेगिस्तान सड़कें हैं, तो ये रेगिस्तान है, रेगिस्तान के सभी भाग को हम मान लेते हैं कि ये सड़क है। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे मान लेते हैं सड़क है। अब हम लोग चलते हैं जो कि निष्कर्ष पे। तो निष्कर्ष हमारा क्या बोल रहा है, ध्यान से समझिएगा। निष्कर्ष ये कह रहा है, पहला निष्कर्ष कि कुछ सड़कें नदियाँ हैं। तो कुछ सड़क यानी कि फ्रेंड्स सड़क का भाग ये था और इसका जो भाग है कुछ भाग जो कि नदी के अंतर्गत आता है, पहला बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। आगे क्या कह रहा है कि सेकंड में कुछ सड़कें पहाड़ी है, तो सड़क का भाग यहाँ तक था और पहाड़ी आपका यहाँ से है, तो इन दोनों में तो कोई भी कॉमन है ही नहीं, तो कह सकते हैं कि सेकंड ऑप्शन बिल्कुल गलत है। थर्ड में क्या कह रहे हैं कि कुछ रेगिस्तान पहाड़ी है, रेगिस्तान के भाग को यहाँ पर है, आर से जो हम लोगों ने माना है, और ये पहाड़ी यहाँ पर है, तो इन दोनों में भी कोई संबंध नहीं, तो ये भी कट गया। तो हमारा राइट आंसर क्या हुआ, सिर्फ और सिर्फ निष्कर्ष आपका एक निकलता है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा option A will be correct answer. ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में देखिए फ्रेंड्स आपके पास एक फिगर दिया गया और आपको इसका बताना है कि इसका दर्पण फिगर क्या होगा। तो अगर इस चीज़ को, सॉरी दर्पण फिगर नहीं, आपको ये फिल करना है, ठीक है, आपको फिल करना है कि यहाँ पे जो फिल होगा वो कौन सा, यहाँ पे चारों ऑप्शंस में से कौन करेक्ट तरीके से मैच होगा। तो देखिए फ्रेंड्स अगर आप ऑप्शन बी को ध्यान से देखो तो वो काफ़ी अच्छे तरीके से सूटेबल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको यहाँ पे एक तो दिया गया, कुछ इस तरह से जो लकीर खींची गई थी वो यहाँ पे आपका अच्छे तरीके से मैच कर रहा है। तो हम ये कह सकते हैं अगर आप ऑप्शन बी में देखो तो ये यहाँ पे यहाँ पे खींचा गया इस तरह से लाइन और यहाँ आपका अच्छे तरीके से मैच कर रहा है, यानी कि ये आपके पास ऑलरेडी दिया गया, कुछ बॉक्स में इस तरह से बनाया गया। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा ऑप्शन बी जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि यहाँ पे आपको मिसिंग नंबर निकालना है, कि यहाँ पे फाइंड आउट आपको बताइए कि यहाँ पे क्या होगा, वर्ड की जगह पे क्या होगा, तो हम किस तरह से इसको फाइंड आउट करेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या है, ये किसका स्क्वायर है, तो आप कहोगे कि छः का स्क्वायर है, तो छः का स्क्वायर है और यहाँ पे सत्ताईस लिखा गया, तो हम ये कह सकते हैं इसका जस्ट आधा कर लो, यानी कि इसका आधा करेंगे तो कितना होगा तीन, और तीन का क्यूब करेंगे तो सत्ताईस आ रहा है कि नहीं आ रहा, बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। तो सेम टू सेम यहाँ पर भी जो पैटर्न हमने फॉलो किया यहाँ पर भी वही करना होगा। ये किसका स्क्वायर है, तो आप कहोगे चौदह का स्क्वायर, तो चौदह का स्क्वायर जिस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे आधा किया था उस तरह से आधा करेंगे तो आधा कितना होगा सात, तो सात का क्यूब करना चाहिए तो जो है राइट आंसर आना चाहिए। सात का क्यूब कितना होता है, सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस, तो मिला सकते हैं कि राइट आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो बिल्कुल करेक्ट तीन सौ तैंतालीस हमारा राइट आंसर हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, काफ़ी अच्छा प्रश्न है। और अगला प्रश्न देखिए जो कि सेवेंटी नंबर क्या कह रहा है।
किसी भी छोर से शुरू करने पर यदि किसी पंक्ति में आपका नंबर ग्यारहवां है तो बताइए कि पंक्ति में कितने व्यक्ति हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसमें तो कुछ करना नहीं है। जो भी आपका दिया है यानी कि इधर से स्टार्ट करें या फिर इधर से स्टार्ट करें, दोनों नंबर पे ग्यारहवें नंबर पे आ रहे हैं, तो इस तरह से क्या करेंगे इस कंडीशन में, कहने का मतलब इस कंडीशन में आपको दोनों से मल्टीप्लाई करके माइनस वन कर दीजिए, ग्यारह दूना बाईस माइनस वन इक्कीस बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा तो आप छोटा सा नंबर उठा करके देख लो। मान के चलिए कि मैं ये कह सकता हूँ कि दोनों तरफ से स्टार्ट करने पर मैं किसी नंबर पे वो तीसरा नंबर पे आता हूँ, तो तीसरा नंबर मान के चलिए कि एक दो और तीन, यहाँ पे मैं तीन नंबर पे आता हूँ, इधर से भी और इधर से भी फाइंड आउट करते हैं, एक दो और तीन, तो इसमें कितने नंबर हो गए टोटल, कितने व्यक्ति में पंक्ति में कितने नंबर हो गए, एक दो तीन चार पाँच। तो यही तो हुआ कि तीन का स्क्वायर करके माइनस वन कर दीजिए, छः में से एक गया तो पाँच, क्लियर। तो यही इसी का यहाँ पे यही कंडीशन फॉलो होता है, दो गुना करके माइनस में वन कर दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न में ये कह रहा है कि एक मैदान में कुछ बतख और बकरे हैं जिनके कुल मिलाकर एक सतहत्तर सिर दिए गए, यानी कि दोनों के जो हेड की बात करें तो दोनों का जो सिर होगा वो कितना दिया गया, बतख और जो ये क्या है बकरे का मिलाकर के सतहत्तर सिर दिए गए। और पैरों की संख्या जो होगी फ्रेंड्स कितनी है, पैर अगर टोटल बात करें तो पैर यहाँ पे दो सौ चौबीस हो जा रहे हैं, क्लियर, क्योंकि यहाँ पे आपका जो बतख होंगे उनके दो पैर होंगे और जो बकरे होंगे उनके चार पैर होंगे, ठीक है, इन दोनों को मिलाकर के आपका दो सौ चौबीस हो जाता है। तो आपको ये बताना है कि बतखों की संख्या कितनी होगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको एक बार बताया भी था कि इस टाइप के प्रश्न में किया क्या जाता है, पैरों की संख्या को दो से डिवाइड करके आपके सिरों की संख्या को घटा लीजिएगा तो चार पैर वाला निकल जाता है। यानी ये कह सकते हैं कि चार, सॉरी चलिए इसको हटाते हैं, चार पैर, चार पैर वालों की संख्या निकालने के लिए क्या कहता है कि आप पैरों की संख्या को दो से डिवाइड करके आप सिरों की संख्या को घटा लीजिए, ये आपके पास चार पैर वाले निकल जाएंगे, ठीक है। यानी कि दो सौ दो से डिवाइड करेंगे तो आपका एक सौ बारह और उसमें से आप सतहत्तर को घटा लीजिए, सतहत्तर को घटाओगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि आपका ये कुछ इस तरह से आ जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है फ्रेंड्स, सात पाँच बारह और तीन सात ग्यारह, ठीक है, थर्टी फाइव। तो थर्टी फाइव का क्या आया, यानी कि ये चार पैर वाले की संख्या है। तो अगर डायरेक्ट हमसे पूछता कि बकरे की संख्या कितनी होती तो बकरे की चार पैर होते तो राइट आंसर आपका थर्टी फाइव हो जाता। लेकिन आपसे ये पूछा जा रहा है कि बतखों की संख्या कितनी होगी, तो सिरों की संख्या तो दोनों मिलाकर था ना कि जो दोनों में तो सिरों की संख्या क्लियर, तो सतहत्तर में से हम क्या करेंगे पैंतीस को घटा देंगे, दोनों के सिरों में से आप एक के सिर को घटा लोगे तो ऑब्वियसली आपका निकल जाएगा, तो ये आपका फोर्टी फाइव सॉरी फोर्टी टू बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सात में से पाँच गया तो दो, थर्टी यानी कि फोर्टी टू यानी कि बयालीस बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है उस झुंड में, जो कि बयालीस कह सकते हैं कि उसमें बत्तखों की संख्या थी। तो फ्रेंड्स देखिए, आज की इस वीडियो में मैंने इतने सारे क्वेश्चंस लिए थे और उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चंस आपको जरूर पसंद आए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसी तरह की रोजाना न्यू वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं। हम मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.